खास मेमान हमारे साथ इस्टूडियो में मौझूद हैं उनको लेकर चर्चा करेंगे आपको तारूफ कराते उनका एके मिश्राजी है एके मिश्राजी घाटी वे जिस तरह से मैंने जिक्रित किया कि इस वक्त कई चीज़े चल नहीं है अलगावादी नेताओं को हिरासत में लेना बुरहनवानी का कल बर्सी होना आतंगवादी गतिविदियां भड़ना इसको लेकर हालात काफी जादा बिगड़ते जा रहे हैं आसिफ देखिए एक चीज़ में बता दूँ मैंने एक बार पहले भी आपके इसी चैनल पर डिबेट हुआ था इसी इशू को लेकर के देखिए यहां पे जितने इंटरनल स्टेक्षोल्डर हैं काश्मीर अपने जो मतलब इंडियन सेक्टर में जो काश्मीर है इसमें पाकिस्तान को इंक्रूड नहीं करेंगे वो स्ट पुब्लिक परसेप्शन के साथ इसको जोड़ रहे हैं उसको हीरो की तरफ प्रेजेंट कर रहे हैं ताकि एक मौका इनके पास कोई नया मौका तो आ नहीं रहा है एक नया मौका और क्रियेट किया जाए मैं बोलना यह चाहता हूं कि केवल बुरहानवानी का ही आप क्यों म यह पुब्लिक साइकोलजी, क्राउड मैनेजमेंट का यहां पे रोल है और आइडियोलोजी के साथ फाइट है तो गवर्मेंट को इस चीज पर भी ध्यान देना चाहिए और इस एंगल से भी फाइट करनी चाहिए कि ऐसी ताक्तों को ऐसी मनोभावनाय जो ऐसी है कि गलत चीजों को जो हाइलाइट किया जा रहा है एक जबर्दस्त कैंपेलिंग वगरा आइडियोलोजी के लेबल पर होना चाहिए ताकि वो मॉब को मैनेज कर सके और लोग उनके साथ न जुड़े यहां पे मुझे गवर्मेंट की लैकिंग दिख रही है आसे क्या लगता है रा आसिब जी जैसा आपने बताया के ओर महा चल रही है यह चीजें चल नहीं रही है और अतनकी संगाठरण दुआरा और सरकार दुआरा चल वाय जा रही है प्रिपलान पर्दे के पीचे से इसमें कोई होत्ती सोक्ती नहीं है एक आतनकी डिष्ड़ोग बता कर रही उसको उ गठनों को पना देने वाले और आतंख को पना देने वाले और विलोग लिख्त हैं। उन पर सरकारा आठ सेंगा भाहए हैं। जम्मु कस्मीर के लोगों को आतंकवादियों से प्यार है, हमारे देश के कई महा मुस्लिम सैनिक भी सहीद हुए हैं, राफ्ट करते वेदी पर, उनकी बरसी तो वो नहीं मना रहे हैं, अभी औरंगेव जो एक सैनिक थे वहाँ पर, औरंगेव सहीद हुए हैं, पिसले बार DSP सहीद हुए थे मस्जिद के सामने, उनकी अत्या करती गई थी, एक अभी हमारे पत्रकार सहीद हुए हैं वहाँ पर, उनके लिए क्यों नहीं ये लोग, जो वहाँ जम्मु कस्मीर के लोग है, ये केमपेनिंग चला रहे हैं, ये कहते हैं, कि हर घर से अफजल निकलेगा उसका सायोग करेंगे, कितने अफजल मारोगें, ये क्यों नहीं कह रहे हैं, कि इस आतंक वाद का विरोध करेंगे, जो हमारे देश को नुकसान पहुचा रहा है, और हमारे से पहले जम्मु कस्मीर को ही पहुचा रहा है, बिल्कुल, देश को भी पहुचा रहा है, जब में खालिफ्तान की मांग को लेकर के बिंड़ावाला सहीत तमाम जो संगठन आतंकी पल ले थे और KPS गिल ने केंटर सरकार से एक अनुमती मांगी थी के मुझे अपने तरीके सा आतंकवाद से सुलट ने दिया जाए और वहां सुलटा गया था आतंकवाद और आतंकवा में आपको रोकना चाहूंगा रक्षा विशेशक हमारे साथ जुड़गा है मेहमूद आलम जी सौगत है मेहमूद आलम जी जो घाटी में इस वक्त सब कुछ चल आया है जमू कश्मीर में किस तरह से देख रहा है हालात दिन बा दिन खराब होते जा रहे हैं नयातिक मैं आपकी बात से बिलकुल मुत्तफित हूँ हालात को बड़े चिंता जनट है और जिस तरीके से टैरिस में अपनी टैक्टिस को चेंज किया है और वो जो है वाजी पुलिस को निशाना बना रहे है और आपको ये मालूम है कि कोई भी आर्मी आपरेशन जब होता है और इंटेमिजन पुलिस की घरिये मिलती है तो पुलिस को का मनोगल जो है वो गिराना चाहते है और उसके अलावा दूसी एक दोर जो वहां पर नया डेवलप्मेंट हुआ है वह ये है तेगिए पहले जो ती वहां पर आतंगवाद की बागदोर जो है पॉरें टैरिस क मैं मामें जम्मूकश्मीर के जवान सेना ने भी हुरें तो जो है मैं महमून आ배 में दुट सेनाम फ्रेंचे माथ वह टोन वह अब फिल्कुल हुरें मैंआ की बात मैंना हूं तो आपकी वह प्रशना demiş रहे ह DANIEL अब पुलिस में भी हो रहे हैं, लेकिन आज आप वहां पे यह देखी जो एक डर और खौफ का महाल बैठ केया है और मेरा यह मानना है कि पॉलिटिकल वैक्यूम वहां पे पैदा हो गया है इसको बहुत जल्दी हमें पुर करना पड़ेगा वरना आने वाले दिन और खतरनाक हो सरी है बिल्कुल, बाबा शुक्रिया हमसे बात्चीत करने के लिए, ललन पुरसाद जी जिस तरह से महमूद आलम जी कह रहा है कि राजनितिक गतिविधिया कुछ इस तरह से चली, कुछ हालात इस तरह से वहां पर बन गए, जिसका असर सुरक्षा को लेकर वहां पर पड़ रहा है लेकिन अब जो है उस दिशा में काम हो रहा है, अलगावादी नेता जो महल खराब करने की कोशिश कर रहे हैं नको हिरासत में लिया जा रहा है, क्या सिर्फ बुर्हान वानि की बर्सी को लेकर हिरासत में लिया जा रहा है या लंबे तोरपर इस तरह की कारवाई भी हो सकती है ललन जी दिखिए कारवाई तो लंबे तौर वर भी होनी है लेकिन इस समय तो immediate problem है जैसे कल की problem है तो ऐसी हारत में government को बहुत सक्ती के साथ इस situation को सभारना है क्योंकि वहाँ आम जनता एक तो आतंकवादियों और गावादियों से डरी हुई है और इस डर के कारण लोग बहुत से लो हमारा साथ इस समय नहीं दे रहे हैं वहाँ पर या सेना का साथ या पुलिस का साथ नहीं दे रहे हैं अधिकांस लोग डरे हुए है क्योंकि आतंकवादियों घर में घुजाते हैं उनके घर में जाके रहते हैं और उनके बच्चों को उनको सबको परिशान करते हैं उनको गर हमारी मिल्टरी को बढ़ने निकालना हैं और फिर्स पुलिस और फिर हमारी मिर्टर को प्थर निकालना मार है, घुरियां चलानी पड़ हैं और इस्सुद ढंब है, दुसरी बात ने बहुत पैसा कश्मीर में बाता है, और जो नौजवान जिसने पत्थर मार रहे हैं अभी एही रिपोर्टे हैं कि सब उनको पैसे देती हैं पाकिस्तान की और से पैसे आ रहे हैं तो ये फंडिंग को इमीडिट कैसे रोका जाए गौर्मेंट को सब तरफ से एक्षन देना है एक तो अपनी मिल्टरी को और पुल कायी है और बहुत सारे आतंगवादी मारे भी गये लेकिन अभी भी 200 के उपर आतंगवादी हैं जो घरों में लोगों के चिपय हुए हैं क्षमीर के अंदर है gloss तो ये आतंगवादी सिर्फ कर मेर के पाकिस्तान से आये हुए लोग नहीं है कुछ अंदर के लोग भी हैं कुछ बाहर के लोग भी ऑयर अंदर के लोग भी सपोर्ट कर रहे हैं उनको इसकी वज़र से समझ्या नर्ली एक दर के लिए यह ऩ्याया भी ताके जो है वहां के लोग भी डरें और उनको सपोर्ट करें वक्त चोड़े से ब्रेक का जलाजर होते हैं बने रही हमारे साथ ब्रेक के बाद आपका स्वागत है आप देख रहे हमारा खास कारेकरम आज का मुद्दा बात जम्मू कश्मीर के हालात को लेकर हम कर रहे हैं तीन खास मेमानों का पैनल हमारे साथ मौजूद है एके मिश्रा जी क्या कल का दिन पर शासन के लिए सेना के लिए काफी चुनौपी भरा क्योंकि कई चीज़े जम्मू कश्मीर में चल रही हैं हालात को काबू में पाना आसिप देखिए डेफिनेटली कल क्या हो क्या नहीं होगा इससे कोई फर्क नहीं पड़ता है लेकिन एक पॉइंट है जो बखरने वाली चीज़े आप ये देखिए अगर कल ये लोग कर रहे हैं या इन्होंने ये गोशा की है तो आप ये समझ जाईए कि अलगाववादी के जो सुरच्छा वाल है वो अपना काम कर रहे हैं देखिए चार-पांस तरीके से हमको इसको मैनेज करना पड़ेगा क्यों एक तरीका सफीसियंट नहीं होता है यहां पर ये जो है आप ये देखिए ये एक साइको सोमेटिक वार है जहां पर मॉब या क्राउट की जो एक बिहेवियर होता है जो साइकोलोजी होता है उसको मैनेज करने के लिए ये चीज होता है कल अगर वो सक्सेज हो भी गए तो एक ये आदे के लिए एक बहुत बड़ा ये माईल स्टोर ये लोग बना लेंगे कि देखो जी अब हम एक हपते बाद फिर किसी और का करेंगे बहुत संजीदा करीके से लेना चाहिए और इस चीज को निस्तनाबूत करने के लिए विफल करने के लिए केवल ये रहे कि आप आर्मी या सी आर्पिया फोर्स बगरा लगा दे धारा 1444 लगा दे इस वक्त सबसे जरूरी है किसी एक्सपर्ट को बैठा करके जो मॉब की सा चरुम सेखड़ों लोग बाले ही वो थी कर लाखों में नहीं हैं मतलब फूरी वहाँ वैली के सारे लोग नहीं है लेकिन 100-2005-1002-1000 जो भी है इन लोगों को identify किया जाए और identification के लिए बहुत सारी technology available है, camera, recording वगरा सारी चीजे हैं, आसे सबसे बड़ी जरूरत है ना कि दो group में वहाँ के लोगों को identify किया जाए माप को, एक वो जो anti है और ऐसे activity में भाग लेते हैं, उनकी brain washing की जाए, उनको कैसे भी psychological treatment दे के समझा के जो शान्ति प्री हैं लेकिन किसी बलवे में आकर किसी बाकावे में आकर के ये motivate होके participate कर रहे हैं, उन लोगों को brain wash करके, उन लोगों को motivate करके, समझा करके रास्ते पिलाया जाए, तो एक तरीके से एक ये mob और crowd की जो psychology होती है, उसको समझते हुए हमें, सरकार को हर दिशा से अलगावादी नेताओं ने ऐलान कर दिया कि कल जो है जम्मू कश्मीर बंद रहेगा, सारे लोग सयोग करें, एक rally निकाले का आतंगवादी की मौत की बरसी को लेकर इस सब कुछ हो रहा है, क्या सरकार को समझ में नहीं आना चाहिए, कि ये नेताओं का मकसद क्या है, अ क्या राजनीति क्या मजबूरी है जो सक्ती से काम नहीं ले रही सरकार है, आसिव जी आपने बिलुकुल ठीक बात रही कि सरकार ने समय गवादिया, जो तीन साल सरकार ने गवाए हैं, लेके जब ये महभूबा के साथ उन्होंने अपनी पार्कनर्सिप शुरू की, तभी महभूबा के साथ उनको एस सत रखनी चाहिए थी, जो अरगाववादी नेता हैं कश्मीर के या जो आतंकवादी आतंकवादीयों का साथ देते हैं, उनका सरकार साथ नहीं देगी, अगर इस सत पर उनने सरकार बनाया होता, तो आज साथ इस्तिती ही दूसरी होगी, वहां इस्तिती इनके हाँ से बाहर निकलती गई, और सेना को इन्होंने काम नहीं करने दिया, अब वह स्तिती आ गई है कि जब यह समझ रहें कि सेना को और कश्मीर की पुलिस को फ्री हैंड जब तक नहीं देंगे, तब तक इस्तिती नहीं सुद्रेगी, और देखें, जो हमारे अब शुद्रेगी, जो इसमें अब शरकार दबाव में आ गई है, अब आप तक रख्शा अविश्यष्ट है, पियन हुद्धी जो सब कुछ चल रहा है, अलगावादी, नेताओं की गरफतारी, बुरानी के कल बरसी, इसके लाबा वहां पर रैली, कई जगा कर्फियू ल कोई एक्जल करना पड़े, और मैं आपको बताता हूं, मैं उदर था, मैं कोर कमांडर था, और यही बात हो रही थी, कि भई, उन दिनों में मुस्ती सी बाती थे सब से, और यह चल रही थी बात के भई, अब कैसे करेंगे, इदर रहेंगे, उदर रहेंगे, तो मैंने तो पोल दिया इनको, मैंने का देखो, अगर आप लोग जाना चाते हैं, तो मैं आपको दो दिन का खाना दूँगा, और टोली दस, बारा, बीस आदमी की आपको क्रोस करा दूँगा, और जाहिए आप पाकिस्तान, जी, और वो काम्याबी हुआ, कि वो गए और चले गए, उस वकत इतना बाद गल्ब काम कर रहे थे, कि अभी भी नहीं कर रहे, मैंने तो बोला था कि जो हमारी कश्मीरी बेहने हैं, जा लड़कियां हैं, उनको हम इंडिया में बेज़ देते हैं, वो एक ही पात है, उदर उनको देख स्टाइपन, उनको सिखाओ, तब हमारे पास आएंगे, आपको अब पता है, कि इन्होंने पत्थर मारने शुरू हो गए है, और ये बच्चेओं को पत्थर तोड़ना सिखाने के लिए, ये सेंट्रल इंडिया में बेजा हुआ है, मुझे पता है, ये उदर सीखते हैं, ये पत्थर कैसे तोड़ना है, और फिर अराम स आजाते हैं, और वो ही पत्थर मिलता है, वो तोड़ के और कर रहे हैं, ये मुझे क्या जो जम्मू कश्मीर की राजनीती है, अलगावादी नेटा है, कई संगठन है, ये क्या पूरा महौल खराब करने की कोशिश कर रहा हैं, ये सब जानते हैं, लेकिन भारत सरकार क्यों मैं महरान हो गया था कि चनली दिन होए हैं, उन्होंने मुझे बोला है कि आप जो है, वो कश्मीरी पंडित हैं, वो वर्ल्ड के आया है, ये जनरल हून वर्ल्ड के पंडित हैं, और उदर के हैं, और मैं तो क्यार हूँ, अगर हम उदर जाते हैं, उनके लिए हमने कामी करन है ना हमने गोलिये ठोड़ी माननी है गोलिये तो उनको बोलेंगे कि बैटा मत मारो मत मारो आप लोगों सब कुछ मिलेगा हम उदर से लोग भी बेजते थे हिंदुस्तान में पढ़ने के लिए लगकी लगके वो फ्री बेजते थे और हम यह भी करते थे कि इधर भी शुरू करो अब इधर तो शुरू करते हैं इधर सब का यह है और मुझे तो हैं यह हरानी हुई कि वो आया है कि मेरा नाम आया है गूगल में जो के वर्ल्ड का है कि जनरल हून जो है वो एक कश्मीरी पंड़त है और वो सब पूरा उनोंने दे दिया है कि यह कहां थे कहां से कहां कश्मीर तो हमारा था और बहुत अच्छा चल रहा था अब इनकी मर्दी है सब को अठा दिया है उदर से अब क्या करें करना चाहिए क्यों नहीं उनको देना चाहिए ना कुछ तब होगा जो पाकिस्तान से इंफिल्ट्रेशन हो रही है वो गोली मारते वाइंग तबादे है उसको एक वजह है आप मानने है इस तरह से बल्गरा देते हैं अलगावादी नेता पाकिस्तान के संगठन बेलकुम जो आप कह रहे हैं बिल्कुम द्रुस्ता है जो उदर ओ क्या रहा है क्या कुछ करेंगे तब ही होगा ना तब ही हमारे अच्छा जब तक नहीं होता जब थाूरि अज़त अरे जो बच्चे ऑît उदर एयाए उदरipा इंडिया बेच सकते हैं उनको सिखा सकते है सीख के आ जाएं एक साल में बाहर हम उनको ले जाएं और कश्मीर में शुरू कर दें और कश्मीर में जो हो रहा है यह पाकिस्तान की बड़ी साजिश है पूरी तरह से और उसी के चलते ही यह सब कुछ हो रहा है पाकिस्तान की नीतियों का उसकी जो नियत है नीति यह उसका स पाकिस्तान अपने मकसद बे कामियाब हो रहा है वह मोहरों की तरह अलगावादी नेताओं को इस्तिमाल कर रहा है जमू कश्मीर के लोग को इस बात को समझना चाहिए और ना तो पाकिस्तान अलगावादी नेताओं को ना तो महबत करता है ना प्यार करता है ना लगाव है स सिर्फ इस्तिमाल कर रहा है ये नेताओं को भी समझ लेना चाहिए देखिया आसिप जी पाकिस्तान अपने मनसूबों में जो काम्याब हो रहा है वो एकेला काम्याब नहीं हो रहा है उसको हमारे देश की सरकार काम्याब होने दे रही है ये बड़ी कड़ी बात है मगर सत्य ह अब हम कुछ दिन पहले ऑगी बात करें 55 दिन पहले बात करें जिस डेश के ग्रह मंत्री खुले मख सखी भाज सेगा मार रहे हैं और उन की हथ्या टक नहीं है आप ग्रहमंतरी हैं आप उनसे हमदर्दी भी रख रहे हैं बच्चों से के वो नादान है आप तमाम सरकारी सुरक्षा छोड़ करके और आपके दो बेटे हैं उनको साथ लेकर के वाँ जाईए कसमीर में और उन नादान बच्चों से मिलिए बात करिए आपको पता लग जाएगा वो बच्चे नादान है या सेतान है उन बच्चों को नादान कैसे का जा सकता है जो देश की आलमी पर अटेक करने की हमत जुटा रहे हैं जो सुरक्षा वाइवस्था को चैलेंज कर रहे हैं जो देश की सरकार को चैलेंज कर रहे हैं जो पूरी जिस तरह से कहा था, BJP ने कि हम सक्ती से काम करेंगे, चप्पन इंच का सीना होना चाहिए, और चप्पन इंच का सीना कहरा है कि जो लोग पत्थर बाजी कर रहे हैं, उनके मुकद्वाद कर देगा. जब आप छोटे छोटे पत्थर बाजों को नहीं रोख पा रहे हैं, और आप बात कर रहे हैं कि पाकिस्तान और चीन की सेना को मो तोड़ जवाब देंगे, आप से ये तो रुक नहीं रहे हैं, या ऐसी दो चीज़ होती है, एक सक्ती, एक इच्छा सक्ती, एक द्रण से ठान लेगी, ये पत्थर बाज तो कुछ भी नहीं है, बड़े-बड़े आतंकी, या तो मारे गए, या फांसी चढ़ा दिये गए, मगर बड़ा सवाल इस बात का है, कि सरकार के पास, जिस दिन इन आतंकीों पर कारवाइक कर देगी, राजनियतिक मुद्दा नहीं बच चुनाव आ रहे हैं, सरकार को देश बक्ती भी दिखानी है, लोगों से वोट भी बटोडनी है, और ये भी दिखाना है कि हम जवान और देश के लिए कितने सेंस्टिव हैं, कितने गंभीर हैं, ऐसा है नहीं, ये सिर्प मात्र दिखावा है, तो आजी इसनी है मेरी बात, अगर क्या आशियाई आतंकपादी सेंस्टर और देश द्रोईयों की इगतिविधियो मलिक की हैं, बाकी लोगों को क्यों नहीं उठाया गया, यासिन मलिक को क्यों नहीं उठाया गया, जितनी आतंक की वहां सरगना हैं, उनको क्यों नहीं उठाया गया, उन पे आखिर महर क्यों एक है मिश्रा जी यही सवाल है कि आप पहले से अगर कारवाई करते आपको सब कुछ मालूब है राजनितिक हालात वहां पर है वही सबसे ज्यादा बलगला रहें वहां के बच्चों को उक्सार है वो उन्हीं के ऊपर कारवाई होना चाहिए लेकि जड़ पर कारवाई कहां कर रही यह सरकार आसिफ देखे मैं अभी दूसरे रच्छा विश्यशक जो हून साहब है मैं उनको सुन रहा था बात बेरोजगारी की भी चली थी देखे अगर दो फैक्टर को देखा जाया है तो मैं सतर साल आजादी के बाद से मैं लेता हूं मैं बोलता हूं कि जब पॉलिटकल वाइक्यूम वहां पे नहीं था उस ताइम पे जब सरकारे थी कोई एक सरकार थी कॉंग्रेस की थी तब क्या इस तरीके के बवाल वहां पे नहीं होते थे तब भी होते थे कास्मीर के इस्तिती में कोई सुधार नहीं आया है आजादी के बाद से ही चाहे कॉं लोगरी नहीं होती है वो 1400 किलो मीटर दूर रोजगार पाने के लिए चला जाता है काश्मीर के लड़के जो है उनकी फैमली वाले खुद उनको बाहरत में किसी नों को रोजगार देने से मना किया हुआ है कई बार आप देखते हैं कि अगल बगल के गलियों में शॉल बेसते हुए लोग मिलते हैं सवाल यह है वो खुद उन्होंने अपने आपको कॉंटेंट करके वहां पर रखा हुआ है गवर्मेंट ऑफ इंडिया की बहुत सारी फैसल्टी उनको जाती रहती है खाने पीने के लिए मिलता रहता है काश्मीर में इतना बड़ा टूरीजम था इतन बरबाद हो गया शेक्डो साल लगे था शेक्डो साल भ GDP को समझना चाहिए अभी मैं आप ही टीवी पर देख रहा था जो यह पाकिस्तान के जंडे लारा रहता इनको बोलना चाहिए इनको बताना चाहिए कि 1971 तुम जंग याद कर लो पाकिस्तान जिन्सेतिमें इतनी मुह जाता हूं गारण बंगला देश के लोग है, मैं वहीं बोल नहीं कि है क्या, एक चीज ये है, इस मुद्धे पे 70 साल के बाद चाहे कोई भी गौर्मेंट हो, अब आपको एकदम क्लियर कट आपको अपनी आइडियोलोजी, अपनी स्टेट्जी, अपनी फिलोस्पी, अपनी डॉक्ट्राइन रखनी पड़ेगी, डॉक्ट्राइन ये रखनी पड़ेगी, कि आप सेपरेट करिए, हिंदुस्तान की ऐसी कोई भी पॉलेटिकल पार्टी, जो काश्मीर में पत्थर फेकने वाले, आतंक बादियों के लिए सौफ्ट कॉर्नर रखती हो, उनके अगेंस् दूसरे पालू है, आप उसमें सौफ काश्मीर में पारी है, बिकुल, जवान जो है, वो काम कर रहे हैं, सेना काम करें लेकि दूसरे पहलू पर काम करना चाहिए, वहाँ पर काम नहीं है, क्यों सौफ्ट ही पड़ी है, आसिफेद बहुत इंपर्टन चीज आपको बहुता अगर इन्हों ने थोड़ा भी स्टेप लिया होता और अभी टाइम है, यह तो बहुत राइप है, इस वकत में समझता हूँ कि इस बेस टाइम टेबारिस आर्टिकल 370, क्योंकि इस समय कश्मीर बर्निंग और जो कुछ होना अभी होना है, अगर इस समय वो आर्टिकल 370 के बारिस कर दें, तो क्या हो गया, महीने बीच दिन और होगा उत पात, जो भी ने करना होगा, नहीं सतर साल से हो रहा है, सतर साल और हो जाएगा, इसके बाद यह सारा मामला ही खतम हो जाएगा, अचा जहां तक यह जो बात लोग कहा रहे हैं कि कश्मीर के नौजवान बेरो किसने वहां को क्रियक की है, फ्री में बैट के खाने की आदत पड़ी है, यह तो उन्होंने खुद ही की हुई है, सारा देश जाता है कि कश्मीर में जाकर घूमें और सहर करें और चुटिया मनाएं, और कितनी आमदनी कश्मीर के नौग को हो, लेकिन जब महां के लोग ही इसके लिए तयार नहीं है, और महां के लोग अपड़े बैठे हुए हैं, तो हम क्या कर सकते हैं? आप लोगों के खाहिम में सर्कार को कोई भी फिल बिना कश्मीर के बंती नहीं थी, इतना रोजगार था। आप लोगों के लोगों के लोगों के लोगों के साथ आपने सरकार बना ली तो आप कैसे खत्म करेंगे? यह जो इन्होंने महभूबा के साथ साथ गाट करके सरकार बनाई और जो आटिकल 370 वाली बात को स्टे कर दिया, यह बहुत बड़ी घलती इनकी थी, और अगर अभी भी मौका है इनको और वैसे भी चुनाओ आ रहा है, अगर इस समय आटिकल 370 यह बादिस्त कर दें, तो इनके दिए चुनाओ में बहुत बड़ा मददगार होना सरकार के लिए, अब अगर यह नहीं करेंगे, और कश्मीर की स्थिती नहीं संब्ली, तो इनके दिए यह बहुत ही महंगा पड़ेगा, आप देखेंगे, कश्मीर एक बड़ा मुद्दा इस समय देश में देश में को मैं ते कहूँगा कि आर्टिकल 370 के वारिष करने का सबसे अच्छा समय इसमें भारत सरकार के पास है, लेकिर आजीब जी क्या इतना वक्त है कि आप हालातों को कंट्रॉल में कर लेंगे ये, जब नती ही नहीं है इनकी, आसिब जी वक्त तो बहुत है, और मैं आपको ब आसिर जी में एक चीज पाप का जहान आकर सित कराना चाहूंगा, जब बाबरी मस्जिद और राम मंदिर का थैंसल आमा था, उत्रपरदेश बहुत बड़ा राज्य है, और इंपुट यह मिल ले थे कुछ भी होचकता, बानमेवाली स्थेटी भी होचकती है, बड़े इतनी सुरक्षा वएवश्था कि इतना सब कुछ किया, इतनी चाक्चोबद वएवश्था कि एक पत्ता तक नहीं उदा और पूरे परदेश में कहीं कोई भी घटना की, अपि यह घटना की कहीं से पूर सुचुरा ले जब इतने बड़े परदेश में जिसको अराजक पर साब के वहाँ बेरोजगाली, पाकिस्तान से वहाँ तयार करके एँधर से यां भेजेगी आ पैसे आ रहे हैं, पैसे इंडिया जा दे रही है, उनके साथ बैठक कर रही है, जिस देशर की सरकार को एक किसानों कativos के साथ बैठक करने का समय में और और आतंकियों के साथ बड तीसरी बात आसिप अकबर लोन नामक विधायक जमू कजमेर विधान साबा में पाकिस्तान जिंदाबाद और हिंदुस्तान मुर्दाबाद के नारे लगाता है और देश की सरकार उस पर देश द्रोह लगा के जेल नहीं बेजती क्या यह नहीं माना जाएगा कि सरकार का अब बताइए मगर यह सरकार देश बक्त हैं जो सवाल पूछेंगे पत्रकार या जो भी लोग पूछेंगे रट्साइम से सगये वो देश द्रोही माने जाएगे सरकार जो यह कहें वो ठीक है कल तक महबुबा मुप्ति जो आतंकियों को पाल नहीं थी जो पुरानवानी क परिजनों को पहुंचा दे रही थी वो इनके साथ सरकार मती तो वो देश बक्ती आज वो देश द्रोह है आज यह महबुबा मुप्ति को भीजेपी सरकार और नरेंदर मोदी जी और अमित सहां जी और केंद्रिय ग्रह मंत्री कैसे देश द्रोही कहेंगे देखिए जो आज वो इमानदार नहीं हो सकता एक कावत है चोट चोरी से चला जाएगा एरा फीरी से नहीं जा सकता अगर वो कल देश द्रोही थे तो आज भी देश द्रोही हैं कल भी देश द्रोही रहेंगे आपकी क्या मजबूरी थी ने साथ सरकार बनाने की महबुबा मुप्ति ने वो भी आतंकियों के सर्गनाओं के साथ सरकार बना रही थी और आप भी बना रहे थी आपने बिहार में जिसको कहा था तेनितिस कुमार आतंकी सर्थ जहां के अब्बू हैं, आज आप उसी आतंकी सर्थ जहां के अब्बू के साथ सरकार बना रहे हैं, फर्क कुछ नहीं है आप में कांग्रेस में, वो भी सक्ता सर्थ प्यार करती थी और आप भी सक्ता सर्थ प्यार करती थी। पूरी दुनिया कुछ नहीं उखाड पाई पाकिस्तान कुछ नहीं कर पाया मैं बोलता हूं चाहे धारा तीन सो सतर रटानी हो चाहे सेना पे जो पथर जो लोग फेक रहे हो या किसी और तरीके से अलगाबाद की राजनीत कर रहे हैं आप अपने विजन को आप अपने उद्देश को आप अपनी आइडियोलोजी को सरकार से मेरा सवाल है क्लियर करके क्यों नहीं रखते हो आप बोलो कि कोई भी आदमी अगर भारत मता मुर्दाबाद हिंदुस्तान तेरे टुकड़े होंगे अगर बोलेगा तो उसका अंजाम यह होगा चाहे वो बंगाल में हो चाहे कश्मीर में हो यहां तो लोग बिदान सभाव अगर में भी जो हैं मारे लगा दे रहे हैं क्यों कारवाई नहीं हो रही है और एक सबसे खतरनाथ चीज मैं बताऊं जो य इल गॉबर्मेंट दे रहे हैं सौफ्ट कॉर्णर है आज की डेट में अगर यह सेना पे पत्थर भेख फेक रहे हैं पूरे ग्लोबल उसमें इमेज क्या बनेगी इमेज यह बनेगी कि जित देखो जी भारत की सेना तो क्या है कोई भी उनको को कोई कर दे तो देखें यह स जिसने केवल मतलब कुछ दिनों में 90 हजार सेनिकों का जो है सशुर्थ आत्मसमरपड करवाते हैं मतलब बिना किसी शर्थ के आत्मसमरपड करवाता था पाकिस्तान को दो टुकड़ों में फाइड दिया था यह वही सेना है लेकिन इस सेना की गरिमा को यह राजनेता कर रही है है जुआ है मैं आपके पास आऊगा रक्षा विशेश्य वईता बंतब शाद मिनाक्षी आचारिय बर्थबाल जी क्षा विशेश्य गैसा जूट किया स्वागत मिनाक्षी जी इस बाकि जम्मू कश्वीन में बहुत कुछ चल रहा है अल्गावादी नेताओं की ग्रफतारी बुरहान की कल बर्सी है इसके लावा पीडीपी के कई नेता भी टूट चुके हैं क्या ये हालात और भी खराब करने के लिए ये पूरी तरह से समा बन चुका है इसका असर क्या पढ़ेगा हालात पर बर्सी मनाते हैं तो ये कहां का अच्चते है ये बेंसी के लिए जब हम आप वहां पे धरादल पे जब आप जाएंगे जब कश्मीर में आप रहेंगे तब आपको पता चलेगा कि किस परिके के नारे लगते हैं मैं वहां पे 90 से कंटीनिसली रही हूं मैं हर साल गई हूं वहां पे कवरेज करने के लिए तो जब इनके जो स्लोगन्स निकलते हैं वो इतने ज़्यादा अपने देश विरोधी होते हैं कि आप इसकी कल्पनाई निकल सकते ऐसे ऐसे स्लोगन्स ये लोग लेके खिलाते हैं में जफ्राइक कौन घोल राए मिनाक्षी जी ये जन्नत की फ्रिजा में जहर कौन गोल राए ये जो अलगावादी जितने भी अपने नेतर हैं वो तो हई हैं साथ-खाथ में जितने बिट्म पॉलिटिकल पाटी जहें वहां के पीडिपी हो जाए नैशनल कॉन्फरेंस हो काम रहा है कि नोने कभी भी आज तक इनके ऊपर कफोर कारेवाय कभी की ही नहीं है। इनके करना ही नहीं चाहते हैं। किसी यह जो soft corner रखके बेसिकली जो इनके जो vote का जब आप जब elections होते हैं, तो यही लोग हैं जो कि इनके mandate को पूरा बनाते हैं, इनके support में वोट जलवाते हैं, तो यह उनको यूज करते हैं और यह उनको यूज करते हैं। दोनों तरफ से यह जिवन टेश वाली policy है। कि आप हमें कुछ मत कहिए और जब elections होंगे, तो आप हमारा support कीजिए। वोट सौएके, तो यह नहीं की तो six was के मानतें यह उनको इसली आनते हैं। तो इस तरह के की जानके चोनाजिश का जो बरसी थे हैं तरह के आप आप में पढ़िए। महल को आप पढ़ता है। महाल के ऊपर पढ़ता है और जो छोगड़े चोटे जो बत्ते रहते हैं उन्सी तरीके से डवलफ ओती है वो इतना इसको हिरोईजम की तरफ इसको बनाते हैं कि यह तो हमारे ज़से हीरो हैं जब हम नाइंटी में गई थी में वहां पे तो जितने जी आतलकवादी कश्मीर कश्मीर से जब ट्रेनिंग लेकर आते थे तो उनके जस्टन मनाई जाते हैं उनके बड़ी बड़ी जाहते की जाते हैं और यहां तक उनके लिए बोला जाता था कि आपको जो भी हमारी जो कोई भी हम सुविधा चाहिए तो पड़िवार के चरफ से आम देंगे तो इस तर पिछड गया इन्हीं की वजए से जन्नत जो है वो दोजग बनकर रहे गई है मैं मैं वही कहना चाहते हूं नाइंटी में इन्होंने अपने जो हैं हिंदू जितने लिए उनके अजीन्स पूरा मौगल बनाया आज यह स्टोटी फोर्स के अगेंस मौगल बना रहे हैं यह जो चाहते ही नहीं है कि वहांपर आमन्शांती हों कि वांवे वाहार आज संफने नेता यह सिर्फ अपने लालच की वजए से पैसे बनाने के लिए यह बहां से पाकिस्तान से मूटा करना पैसा है उसको कमाने के लिए और उन पैसे का फै tissu इप सूथा है वाई बाट आ जो किसका पीछा है और दुसरे देश को ही खैसा है और और चांट के भविशे और जिन्दगी घ시면 कें सबना हुआ बढ़ किछ का लगा साथ में इनको प्यार महबत नहीं है सिर्फ पाकिस्तान जो पैसा आ रहा है उस पैसे को ले रहें आप उसनी जिंद्गी के मजह ले रहें उनके बच्चे आईशो आराम विदेशों में कर रहें किया यहीं उनका एक मकसद है बैक के लोग को इस बात को समझ लेना चाहिए कि बच्चे कहीं आजपूर में पढ़ रहे हैं कि जो अलगाव नेटा है इनको भारत सरकारी प्रस्टा जेती रहे हैं और ये जैसे अभी कहा गया ने कि चुनाओ का समय आचा पर इंसे समय उसे हो जाते हैं और इस तो गर्ति हमारी है तो जब तक हम बहुत कड़ा स्टेप न है और दो तीन बाते हैं कि मैं आपसे और भी कहना चाहूंगा कि जैसे कश्मीरी पंडित निका देगे उसके बाद जितनी पार्टियां थे कांग्रिस के सरकार बनी और बीजेपी की सरकार बनी सब ने प्रामिस किया कि हम पंडितों वहां बसा देंगे आज तक एक पंडित सब जगा अपने घरद्वार देकर और अपनी जंदी बसर करें सरकार यहां इतनी इस हद तक ना काम हुई कि अपने देश की धर्ती पर ही अपने ही लोग नहीं जा सकते और जो बाहर की सक्तियां है उनके लोग आकर वहां पर उनके उपर राजी कर रहे हैं पाकिस्तान से आ रहे हैं आतंगवादी आ रहे हैं उनके घरों में भुस रहे हैं उनको मार रहे हैं और हम इसको सतर साथ से वर्दास करते जा रहे हैं और अब भी हम कोई कड़ा इसने प्लेनिंग में तयार नहीं मैं समझता हूँ कि समय आ गया कि जब सेना को खुली छूट देनी कि कश्मीर को हम भारत का अभी नंग बात में नहीं बड़की वास्तिक्ता में कर रहा है ललन जी आपको माफी के साथ रोगूबा देखे ललन जी आप कह रहे हैं कि सेना को पुरी तरह से छूट दे देना चाहिए लेकि सेना तो लगतार आतंगवादियों को मार ही रही है सेन के अलाबा जो हमारी बाकी संस्था हैं वो भी बेतर काम करें केंट सरकार भी इसको लेकर काम करें जाच एजन्सियों को भी खुली छूट दी जाए पुलिस को भी छूट दी जाए और सरकारे भी काम करें तब इसका सफाय होगा खाली सेना से नहीं होगा सेना को कर रही है जब यहां तक छूट है लोगों को बोलने की जहां से सरकार चलना है। जहां से सरकार चलना है। लेकिन यह बहुत साफ्ट मुल्क है। और यही इसकी सफ्चे और ही कमजूरी है। मैं यहां पर चानक के कि एक बात आप उखना चाहूँगा। जो अपने सामराजय का विस्तार करता है। सिर्फ उसकी रक्षा नहीं करता। अब आप चीन को देख लीजे। चीन ने तिबबत ले लिया आपसे। चीन लंका में भुस रहा है। आपको पता है कि लंका के एक टापू है। उस चीन ने कबजे में कर लिया। उसका गुसरा थे तो चीन को देखे जो चानक के ने कहा। मैं देखता हूँ कि चीन की सरकार इग्जेक्ट्नी वही कर रही है। दीरे दीरे वो बरती जा रही है। और हम सिकूर्टे जा रहे है। हमने तिबबत दे दिया। जवार्ला नहरू ने उनाइटेड नेशन्स में सेक्योर्टी काउंसिल में चीन की वकालत की की चीन को इसका मेंबर बना दिया जाए वह आप इतने बड़े देश से अपने देश के लिए आपने ट्राई नहीं किया जिए अब वो चीन आपके खिलाब हो गया अब वो आपको कोई नहीं घुषने रहता हूं और आप ने उसको मेंबर बनवा दिया तो ऐसी महरवानी जो कंट्री करेगी इतना साफ्ट नेशन हम हो गया कि हम लुटा रहे हैं अपनी चीजों को और बढ़ाने की जगा हम अपनी संपत्ती दूसरों को दे रहे है एके मिश्रा जी इस विद् flour में हमारे देश के खिलाफी जहांसे हमारी सरकारी चल लही है जहांसे देश कि राजढनी है वहां पर इस तरह के नारे लग रहे है घाटी में हमारे जो है द्ढ़ जहन कर jour रहा है इस ना वरदास्ट कियों किया जा रहा है तक इसके पीछे है केवल पोलिट् sill जो है विल की कमी है देखे एक जो और सारी चीज़ जेना प्रेक्ट से जेना कारवाई करेगी तो बहुता हुआ कि इनकी जो मतलब जो आइडियोलोजी है जो नियम कानून है मैं बोलता हुँ कि आप अभी नॉर्मल लाइफ में सडक पे जाते हुए आप सिग्नल क्रोस कर दी को फेवर करने के लिए आ जाएंगे राजनेता कुछ मीडिया चैनल उसको फेवर करेंगे कुछ भी रोध करेंगे दूसरी चीज़ यह कानून को भी फ्री होकर के काम नहीं करने दिया जा रहा है ना यहां पर कनया कुमार के ऊपर यह आरोप है कि आपने ऐसे ऐसे किया उसमें जमानत नहीं होगी सक्त से सक्त कानून बनाए और उसको इंप्लीमेंट करें रही बात काश्मीर के इशू की जो आप बात कर रहे थे देखिए वहां कैसे मैनेज किया जाए तेकि सबसे बड़ी गलती क्या है कि जब वहां के जो दूसरे और लोग थे जो वहां से प पॉपुलेशन आ गई तो डेफिनेटली वह लोग उसका विरोध करेंगे तो टेरिरिजम के लिए एक नेचुरल जो है वहां की पॉपुलेशन ही उनके अगेंस खड़ी होगी तो इस चीज को जो मैं बोल रहा था कि साइकोलोजिकल वार भी आपको लड़ना है आइडियो कुछ लोग ऐसे बैठे हुए थे जो कि इसको फेवर कर रहे थे अरे मैं बोलता हूँ आप किस जो लोग डाइरेक्ट या इन डायरेक्ट में में जिनको बड़ी मुहबत है आजादी की या इन सब चीजों की अगर इतनी मुहबत है आजादी की तो जड़ा इतियास करने के लिए इसमें वकील भी हैं सब हैं ये बच्चे नहीं है सब अच्छे खासे पड़े लिखें डॉक्टर इंजीनियर ये सारे हैं तो उनको वो मैच्वर है वो वोटिंग देने का राइट है इसका मतलब है कि आप मैच्वर हैं और आप कानून को समझते हैं और आप जानते हैं कि आप ये गलत कर रहे हैं तो ये विलफुल एक्ट हो रहा है तो जो लोग ऐसा कर रहे हैं गौर्मेंट उनके साथ अपना विलपावर क्यों नहीं यूज करती है कुश्चिन ये है आप सॉस्ट कॉर्णर दे देते हो आप इसकेप के लिए एक विंडो उनको हर कार देते हाहा हूं रजीव जीव जीए इस समस्यय की से अपन तक नहीं निकला क्योंकि चारों तरफ से अर ले कर संजीत ही से काम करता है ना राज सरकार बिंसरकार कर थे सहले ना ओपाड़ देती है देख याजिए जिस देश में आतंकी की फासी चालने के लिए रात के दो बजी सर्वोच द्यानलय का दर्वाजा खुलवाने के लिए देश के बुद्धी जीवी लोग कतार में लगे हुए उस देश से आतंकवाद और आतंकवादी गतिरीटी खत्म करना सब में देखने के पराबर से जादा कुछ नहीं है जब एक आतंकी को फासी की सुनाई जा रही थी सजा उसकी सजा माफ कराने के लिए रात को दो वजे सूपीम कोट के जिन लोगों ने दरवाजे खुलवाए थी वो कोई आम लोग नहीं थे देश के करनधार थे अगर एक आदमी 151 जिसको चोटी सी मार्कृट की धारा कही जाती है उसमें भी बंद हो जाता है और पुलिस लेका अदालत में पहुंचती हैं तो वहाँ ये कह दिया जाता है कि अब पांच बजगे इसकी सुनवाई कल होगी कल अदालत कुल लगी आखिर हमारे देश के करनधारों को आतंकवाद्यो पांच बजगे जाए उनके लिए साड़े पांच बजगे भी आदालत खुल जाए आप उने पांच बजगे भी खुल जाए विडम ना इस डेश की यह है कि सर्वोच नियाल लेने भी इन आतंकवाद्यों के पनागारों के कहने पर अदालत लगा जिए कितने पीड़िते लिए इनको इनसाफ नहीं हुति उनकी शोटे छोटे मामनों में उनको वाकीरा बजगे दालत लिए प्हाद्यों सुटश इस डेश की मीडिया के बड़े बड़े मेंडिया इसके नमबरदा बड़े बड़े नेता आतंकवादी की फांच टांने पैरोकारी कर रहे हैं लेकिन इस बात को समझना चाहिए कि हर समस्या का समधान सेना ही नहीं कर सकती है सेना अपना काम कर रही है बेहतर अपना काम कर रही है अंजाम उसको दे रही है लेकिन राजसरकार किंद सरकार और प्रशासनिक अमले को भी अपना काम बखुबी करना होगा इमानदारी के साथ और उन लोग के खिलाब सक्त कारवाई करना होगी जो महौल खराब करने की कोश कर रहे हैं खासकार करम में इतना ही ताजा तरीन खबर गली देख तरी टीव एंडेट नमस्कार कर रहे हैं तूसर जमस्कार